तो नमस्कार राम राम दोस्तों फिर से हमारे नए वीडियो में स्वागत है आपका कैसे हो आप सभी आसा और उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे और मस्त होंगे तो आज आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे वरक्षोप का जो वीडियो आपको दिखा रहे हैं बहुत ही प् रहा है कहां का दीजे ट्रस्ट हम तयार करें कब और कैसा पूरी जानकारी आपको बताएंगे बिल्कुल जुड़े रहे हैं वीडियो के साथ में तो देख सकते हो आप अभी सुबह सुबह का टाइम हो रहा है और मॉर्निंग टाइम मैं वीडियो सूट कर रहा हूं और वीड युजब्र करें हैं तो भीडियो के साथ में जुड करें हैं उसकी पूरी अप्टेट मिलेगी तो वी युठी कीश झानकारी मिलेगी स्यक्राइदी कघिए कर दो diffности कंड़्यों जुड़े ने खड़ी है इधर देख सकते हो जिससे ट्रांसपोर्ड वगेरा माल हम छोड़ने का काम करते हैं यह इतनी अपनी गाड़ी है इधर और इस यह अपना वरक्षोप का पूरा प्रिमियम कॉलिटी के साथ में जो पिलर्स बने हुए है आप वीडियो में देख रेव डीजे ट्रस्ट फ्लोर फैक्टरी पूरे भारत में ट्रांसपोर्ड सुईदा उपलब लिखा हुआ है यह अपना सेरी जसनात वैल्डिंग वरक्षोप गोटन सिंगल चोकोर वे राउ बहुत ही बढ़िया और बैस्ट क्वालिटी जिसकी है इसे आप बोल सकते हुए है सबसे अच्छी और ग्रेलियंट क्वालेटी अच्छी और बैस्ट पच्ची साफ सुथरी क्योंटी कुल फिनिशिंग बैसाब सफभे की साथ में काम कि दूस्तों क्वालटी आप देख सक तो वीडियो के मादिम से पूरी जानकारी आपके साथ में शेयर कर रहे हैं बता रहे हैं आपको तो आप वीडियो के साथ में जुड़े रहे हैं तक कि आपको वीडियो की पूरी जानकारी और पूरा पता जो है लग सके चल सके और पूरी अपडेट मिल सके आपको कि हम किस तरही का डीजे ट्रस्ट बना रहे हैं और कहां का डीजे ट्रस्ट बना रहे हैं यह थी आज की जानकारी जो मैंने आपके साथ में शेयर की वीडियो के मादिम से बताई शीरी जसनात वैल्डिंग वरक्षप गोटन ट्रस्ट फ्लोर फेक्ट्री शीरी गनेश मंदिर के आगे पर तरीक से जो वील्डिंग होता है तो वेल्डिंग हो रहा है आप देख सकते हो फाटक दिया पर आई उस गड़ी नहीं तो देख सकते हो बाहर अपनी घाड़ी खड़ी है पीक अप और क्योंकि जो माल यहां से तयार करके बेजेंगे वह सीधा का सीधा जाएगा घर पर व वहां पे कलर वगएरा होता है घर पर यहां से 500 मिटर दूकान से 500 मिटर दूर अपना घर है और और रोड पर नवरक्षो पाया हुआ है यह आप सभी के सपोर्टर प्यार्श ने आशिरवास से आप देख सकते हो किता ब्रिलियंट क्वालेटी के साथ में मैट्रियल 3-3 बनाक कर दिए आठ खड़े होते हैं आठ आड़ी साइज में लगते हैं वीच वीच के ट्रस्ट में 16 पिलर लगते हैं तो करीब गरीब हमने 16 पिलर कंप्लीट कर दिए यह आप हमारे कॉंटेक्ट नमबर देख सकते हो जिस पर फोन पे गूगल पे पे टियम और वाट्सप कर सकत हो ओनलाइन ओडर देना अगर चाहते हो तो डबल एट नाइन जीरो 951294 यह अपने कॉंटेक्ट नमबर है और यह अपना दुकान का ओल्डिंग बाट लगा है डिजे ट्रस्ट फ्लोर फैक्टरी यह तर और लगा हुए बोट आप देख सकते हो जितना हमने माल कटिंग किय प्रेमिम एट में अपने आप दोस्तों कि ता प्यार मोटल का जो ढीजर स्थ है वह तो रहा है कमप्लीट और पूरी जानकरी में आपके साथ मैं बता दी का पर पूरा जो मिग वेल्डिंग में वेल्डिंग होता है वो वाला वेल्डिंग हो रहा है और पूरा अच्छी कॉलेटी और फुल फिनिशिंग साप सपे की साथ में परफेस्टनल तरीके से काम चल रहा है आप देख सकते हैं वीडियो में आपको जानकरी बता रहा हूं बहुत ही अच्छा और बेस्ट कॉलेटी और फुल फिनिशिंग साप सपे की साथ में दो बई-दो के पाइप में ये बेसमेंट बन रहे है आप देख सकते हैं दो बई-दो का चो कॉर पाइप है जिसमें ये बेसमेंट बन रहे है के 20 किलो माइनस इसका अठारा किलो प्लस इसका वेट है बेस का मलब समझ रहे हूँ उसके पाइप का बेस के पाइप टोटल 25 किलो की सम्झ बेस होती बहुत हेवी वाली बैस है अच्छी क्वालिटी की बेस है पचास पांच की एंगल है जिसमें फ्रेम बन रही है और पूरी इंडिया आपको ट्रांसपोर्ड मिलेगा वाजिब से वाजिब दाम और अच्छी और बिल्ड क्वाल्टी मिलने वाली है तो दोस्तों आप जरूर कॉंटेक्ट कर सकते हूँ अगर आपको किसी भी लेवल का डीजे ट्रस्ट बनवाना है तो आप जरूर संप्रक करें सिरी ज आपको मैंने समझा दी अच्छी और बिल्ड क्वाल्टी के साथ में काम है बारा बारा की प्रोफाइल में फ्रेमें हैं जो आप देख पा रहे हो और इधर करीब 16 पिलर है जो हमने कंप्लीट कर दी है कच्छा माल कंप्लीट कर दिया इस पर वेल्डिंग होके पूरा पक्क बना के जितना वेल्डिंग होता है उसके बाद में सीधा घर पे प्राइमर होने के लिए बेज देते हैं इसके बाद में उस पर होता है प्राइमर अच्छी और बिल्ड क्वाल्टी के साथ में प्राइमर करते हैं और पूरी फिनिशिंग वे साफ़सपई की साथ में डीज जानकरी लेनी है तो अप हमारे ऑफिशल कॉंटक्ट नंबर है जो आप देख सकते हैं और भी यही नंबर वी नंबर है अदर भी नंबर है एफिशल कॉंटक्ट नंबर डबल एट नाइट-90951294 इस नंबर पे कोल या वॉट्स ऐफ करके अपनी सारी जानकरी ले सकते हैं दोस्तों अर आगे भी आपको अपडेट बताएंगे और पूरी जानकाय देंगे और पूरी अपडेट के साथ में वीडियो शेयर भी जरूर करेंगे आपके साथ केमरे की नजर में मरलब यह वरक्षोप पर सिस्टी केमरा लगाए हुए हैं ताकि हरे एक जानकरी हरे एक मुवमेंट पर अगर हम बार भी रहें तो ध्यान रख सके और वरक्षोप का यह नजारा मैंने दिखा दिया 99% वीडियो वरक्षोप के भी में डालता हूं ताकि आप कि बिल्ड कॉल्टी का पता चल सके कैसी की कॉलेटी है कैसी की का फिनिशींग के उस nam 대해 प्रेमियुम कॉलेटी का पाइप बेड़ ऐस पर इस पर 55 एंगल लगती है हेवी वाली एंगल है और कॉलेटी और फिनिशिंग का अप के हैंटों की जड़त नहीं आप सभी को पता है करेखा शारे काम मे Owen करना हुआ तो हममें खुद वीडियो शूट करता हूं हमेसा मेरे दूकान 까ole वीडियो और मेरे इस्टाब कर सकता और कॉ भी भी आपको कोई और जानकारी होगी तो आपके साथ में जरूर शेयर करेंगे और आपको बताएंगे अगी अपडेट किस तरह की रहेगी वह भी आपके साथ में शेयर करेंगे जरूर बताएंगे तो दोस्तों आप जुड़े रहें वीडियो के साथ में पूरी जानकारी थी मैंने आपको बता दी और यह जो प्रोफेशनल तरीके काम है जो चल रहा है आप देख सकते हैं वीडियो में बहुत सांदार और प्रोफेशनल तरीके का काम आप देख सकते हैं अभी फिलाल में हमारे जो वरक्षोप से आप सीधा लाइब ये वीडियो देख रहे हो वीडियो सूट कर रहे हैं और शीधा दिका रहे हैं होर्-फूल फीनिसिंग सम्में सभी के साथ में मेरेटरल मिले आप देख रहे हों वीडियो में मैं बहुत कम आता हूं जीए सुन बिडियो सूट कर देते हैं- घолж अब extra को जानकारी देते हैं आपके साथ में शहर करके और आप को अपडेट протकें कि ऊस जगे का और वह टयार ह यह दकता है और वीडियो के मैंने विद्टा दिया माल त्यार हो रहा है तो मिलेंके और नए वीडियो के साथ में जेहन जे बारत बहुत जल्ब निव लेटेस्ट बिग ट्रस्ट जो आ रहा है आपके बीच में उसका एक डीटेल रीवी वीडियो डालेंगे और आपको डीटेल जानकारी के साथ में वीडियो शेयर करके पूरी अपडेट बताएंगे मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ में मिग वेल्डिंग देख सकते हैं मिग वेल्डिंग सबसे हैवी वाला वेल्डिंग ऑके थैंक यू सो मच बाई